दोस्तो ओपो अपनी केस रीच के स्मार्टफोन की रेंज को बढ़ाते हुए ओपो केस रीच को लाउंच करने की तियारी कर रहा है और ये एक 5G स्मार्टफोन हो सकता है लिक्स रिपोर्ट की माने तो ओपो का ये फोन ओपो के 5 का अपग्रेड वर्जन हो सकता है इसकी अलाबा कुछ रिपोर्ट्स में ये भी कहा गया है कि इस फोन को OPPO K6 नाम से मार्केट में इंट्री कर सकता है हलाकि इसी बीच एक चैनीज टिप्स्टर ने ये दवा किया है कि OPPO का ये फोन OPPO K7 5G नाम से लाउंच किया जाएगा इसके साथ ही चैनीज वेपसाइट और टिप्स्टर दोरा लिक्स की गए टीजर के मुताबिक OPPO K7 में 5G सपोर्ट वाले Qualcomm Snapdragon 765G चिपसेट से लैस होगा और इस फोन के बैक में 4 कैमरे सेट अप देखने को मिल जाएंगे लेकिन इसके डिस्पले नॉर्माल 60Hz वाली डिस्पले के साथ ही देखने को मिलेंगे दरस्तो OPPO K5 की एसपैसिफिकेसन की बात करें तो लिक्स की गए टीजर की मुताबिक इसमें 6.4 इंच की Full HD Plus का OLED डिस्पले का इस्तमाल किया जाएगा जिससे स्मार्टफोन में इन डिस्पले फिंगर प्रिंट सेंसर का ओप्सन देखने को मिल जाएगे इसके साथ ही इसके डिस्पले में नॉर्माल 60Hz की डिस्पले का इस्तमाल किया जाएगा वहीं कैमरे फीचर्स की बार करें जो की OPPO K7 के बैक में 4 कैमरे सेटप देखने को मिल जाएगे और यहाँ पे 48MP का में कैमरा इसके अलावा 8MP का अल्ट्रा वाड एंगर लिंस और बागी के 2 कैमरे जो की 2MP के देखने को मिल जाएगे वहीं सेलफी और वीडियो कॉलिंग की बार करें जो किसके बारे में फिलहाल हमें कोई जनकारी नहीं मिल पाई है वैसे लिक्स की हिसाब से इसमें डूल पंच होल सेलफी केमरा सेटप देखने को मिल सकते है इसकी अलवा इस फोन में मीड रेंज के 5G चिपसेट क्वालकम स्नैप ड्रेगन 765G चिपसेट का इस्तमाल किया जाएगा साथ हिस की बैटरी और चारजिंग की बात करें तो इसमें 4025 एमेज की बैटरी और 30 वाट की फास्ट चारजिंग के साथ लाउंच किया जा सकता है दस्तों OPPO K7 कंपनी के केस रीज का पहला 5G स्मार्टफन होगा लेकिन कंपनी के तरफ से अब तक कोई जनकारी इसके बारे में नहीं दी गई है वहीं OPPO K7 की पिछले मोडल की बात करें जोकी OPPO K5G से अब तक इंडिया में लाउंच नहीं किया गया है साथ ही ओपो K7 की प्राइस और लाउंच डेट की बात करें तो इसके बारे में कमपनी ने फिलहाल कोई जनकारी नहीं दी है वैसे ओपो K7 की एस्पेक्टेट प्राइस की बात करें तो ये लगवा 25,000 रुपय के असपास में देखनी को मिल सकते है दोस्तो ओपो K7 के बारे में जरा जनकारी नहीं मिल पाई है तो ऐसे में हम आगे भी अपडेट करते रहेंगे इसके अलाबा वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो मिल ते हैं अगले वीडियो में, thanks for watching